एक नई यूट्यूब वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों मैं लेकर आया हूं आपके लिए एक नई वीडियो और बहुत ही खास वीडियो। दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग ये सीखेंगे कि यदि किसी कारणवश यदि हम अपने चैनल पर कोई वीडियो अपलोड करते हैं, यूट्यूब चैनल पर कोई वीडियो अपलोड करते हैं, यदि उसमें क्लेम आ जाता है, यदि उसमें उस वीडियो पर अपलोड करने के बाद क्लेम आ जाता है तो उसे हम रिमूव कैसे करेंगे। तो बहुत ही आसान प्रोसेस है, बहुत ही आसानी से आप उस क्लेम को हटा सकते हैं। तो आज की वीडियो में हम वही सीखेंगे कि उस क्लेम को हम कैसे रिमूव करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और पहली बार हमारे वीडियोस को देख रहे हैं हमारे चैनल के माध्यम से, तो चैनल को जरूर Subscribe कर लें, वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। आइए प्रोसेस की तरफ बढ़ते हैं। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, वीडियो को अपलोड करेंगे। अपलोड करने के बाद हमारे पास कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाता है, है ना दोस्तों। देखिए हमारे पास चेक्स जो ऑप्शन है वहाँ पे क्लेम दिखा रहा है। हम इसे नेक्स्ट करके आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट करते जाएंगे। देखिए यहाँ पे नेक्स्ट करने के बाद वीडियो एलिमेंट्स चेक्स में यहाँ पे देखिए सी डिटेल्स में जाएंगे। कॉपीराइट में देखिए चेक हमें बताता है कि आपके कंटेंट में कोई इशू है या नहीं। यदि क्लेम है तो वो आपको बता देगा, स्ट्राइक है तो वो भी आपको बता देगा। तो यहाँ पे हमें बता रहा है कि Copyright Claim फाउंड है। देखिए Copyright Claim फाउंड है, है ना। तो इसे हमें रिमूव कैसे करना है, बहुत ही आसान प्रोसेस है। आइए हम लोग देखते हैं। सी डिटेल्स है, यहाँ पे हम क्या करेंगे, नॉर्मली क्लिक करेंगे। चेक्स ऑप्शन में आने के बाद यहाँ पे देखिए हमारे पास ये क्लेम दिखा रहा है ना। तो इसे हम रिमूव कर, बस इतना ही क्लेम है, इसकी वजह से ही ये क्लेम है, इसे हमें हटा देना है। तो हम रिमूव कैसे करेंगे क्लेम को, आइए देखते हैं। देखिए ये हट जाएगा। सेलेक्ट एक्शन में हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे देखिए ट्रिम आउट सेगमेंट भी आप कर सकते हैं, रिप्लेस सॉन्ग कर सकते हैं, उस सॉन्ग को म्यूट कर सकते हैं। ये तीन ऑप्शन के माध्यम से आप क्या कर सकते हैं, क्लेम को हटा सकते हैं। पहला ट्रिम आउट सेगमेंट, मतलब उस टाइमिंग में जो जिसकी वजह से क्लेम आया है उसे आप ट्रिम कर सकते हैं, हटा सकते हैं। कटिंग कट के मतलब वहाँ से वो कट के वो सॉन्ग या जिसकी वजह से क्लेम आया है वो हट जाएगा पूरा वहाँ से। रिप्लेस सॉन्ग दूसरा ऑप्शन है, आप सॉन्ग को रिप्लेस कर सकते हैं, ठीक है, वो भी, या फिर आप सॉन्ग को म्यूट कर सकते हैं। म्यूट करिएगा तो भी वो क्लेम हट जाएगा, ठीक है। तीन ऑप्शन के माध्यम से आप क्लेम को क्या कर सकते हैं, हटा सकते हैं। पहला ऑप्शन जो है ट्रिम आउट सेगमेंट, उस कंटेंट को ट्रिम करके मतलब एकदम हटा के ट्रिम कर देंगे, कट काट के हटा ही देंगे तो वो क्लेम हट जाएगा। रिप्लेस या गाने को हम लोग बदल देंगे, जो सॉन्ग है जिसकी वजह से क्लेम आया उसको हम लोग रिप्लेस कर देंगे, फुल्ली रिप्लेस हो जाएगा। या सॉन्ग को म्यूट करेंगे। तो हम लोग किसी भी एक ऑप्शन को सेलेक्ट करते हैं और प्रोसेस को देखते हैं। हम म्यूट पे क्लिक कर देते हैं, ठीक है ना। म्यूट म्यूट से अच्छा हम रिप्लेस करते हैं। रिप्लेस करेंगे तो म्यूट करने से तो नॉर्मली म्यूट हो जाएगा और ट्रिम करने से कट जाएगा। रिप्लेस करने से आपको ये पता चलेगा कि हम उसे रिप्लेस करके कौन सा सॉन्ग कहाँ से लाके देंगे। तो ये हम ये हम चीज़ हम लोग देखते हैं। रिप्लेस सॉन्ग, रिप्लेस पर हम लोग क्लिक करते हैं। रिप्लेस पर क्लिक करने के बाद देखिए प्रोसेस हो रहा है, रिप्लेस सॉन्ग आ गया। तो दोस्तों यूट्यूब ऑडियो गैलरी में ना बहुत सारे सॉन्ग होते हैं, आप किसी से भी उसको रिप्लेस कर सकते हैं, किसी भी सॉन्ग से। देखिए यहाँ पे फ्री म्यूजिक आ गया है ना, फ्री में ऑडियो लाइब्रेरी है, यूट्यूब का जो ऑडियो लाइब्रेरी है वहाँ से आप कोई भी म्यूजिक यूज़ कर सकते हैं। हमने फॉर एग्जांपल के लिए आप सुन भी सकते हैं, सुन के यहाँ से प्ले करिएगा, प्ले ऑडियो ट्रैक दिख रहा है तो आप सुन तक सुन सकते हैं। सुनने के बाद आपको लगेगा नहीं ये करना जरूरी है तो आप जो अच्छा लगे अपने अकॉर्डिंग उसको चूज कर। मैं इसको ऐड करता हूँ, ये हमने देखिए यहाँ तक ऐड किया तो यहाँ से ये जो क्लेम है ना ये हट गया। उसके बाद फिर हम आते हैं एक सॉन्ग और ऐड करते हैं, इसको मैंने ऐड कर दिया, मैंने इसको ला के ये यहाँ पे कर दिया, हम्म, ये हमने कर दिया और एक और ऐड कर दिया, मैंने इसको यहाँ तक ला दिया। ये देखिए मैंने ये किया, इससे क्या हुआ, मैं इसको थोड़ा सा मैंने इसे एडजस्ट कर लिया।
तो ये तीन सॉन्ग मैंने ऑडियो गैलरी से लिया। किसके ऑडियो गैलरी से? यूट्यूब ऑडियो लाइब्रेरी से। उसकी गैलरी में जाके हमने ये तीन सॉन्ग यूज़ किया उसकी जगह पर जो ओरिजिनल सॉन्ग है, जिसकी वजह से क्लेम आया है। हमने यहाँ सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद हम यहाँ पे क्या करेंगे, सेव पर क्लिक करेंगे। मैं फॉर एग्जांपल के लिए आपको दिखा रहा हूँ, यदि क्लेम हटाना हो तो कैसे हटाएंगे, ठीक है। हमने ये क्या किया, सेव कर दिया। सेव करने के बाद देखिए यहाँ पे आपको रेडी टू रिप्लेस सॉन्ग, आप क्या करेंगे, सेव, सेव कर देंगे। ये देखिए प्रोसेस हो रहा है और यहाँ पे जो क्लेम दिख रहा था वो देखिए हट जाएगा। मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, डन। ये देखिए यहाँ पे चेकिंग का प्रोसेस चालू हो गया, एडिटिंग इन प्रोग्रेस है। जैसे ही वो कंप्लीट होगा तो ये आपका जो क्लेम है, जो क्लेम दिख रहा था अभी तक, वो क्या होगा, वहां से रिप्लेस हो जाएगा, क्लेम हट जाएगा। देखिए प्रोसेस कंप्लीट होने दीजिए। प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद वो ऑप्शन आपको यहाँ पे एक राइट का साइन मिलेगा और चेक राइट का साइन मिलेगा और आपका क्लेम जो है वो हट जाएगा। ये प्रोसेसिंग ऐसे ही काफ़ी देर तक चलेगा दोस्तों। और देखिएगा फाइनली यहाँ पे एक, जैसे यहाँ पे एक राइट का साइन दिख रहा है, वैसे यहाँ पे एक राइट का साइन हो जाएगा और आपका जो क्लेम है वो आपके कंटेंट से वो हट जाएगा, रिमूव हो जाएगा। उसके बाद हम क्या करेंगे, नॉर्मली नेक्स्ट करेंगे और जैसे एज यूजुअल वीडियो को पब्लिश करते हैं वैसे हम क्या करेंगे, पब्लिकली, पब्लिक के पास हम लोग क्या करेंगे, पब्लिश कर देंगे। ये देखिए प्रोसेस हो रहा है, पब्लिश हो रहा है। ये देखिए यहाँ पे चेकिंग हो रहा है। यहाँ पे यदि क्लेम रहता तो यहाँ पे क्या शो करता, क्लेम, बट अभी देखिए यहाँ पे क्या शो कर रहा है, नन, मतलब वहां से वो क्लेम जो है वो हट चुका है। रेस्ट्रिक्शंस में आपको दिखता क्लेम, लेकिन कोई क्लेम नहीं दिख रहा है, कोई क्लेम नहीं दिख रहा है। यदि क्लेम रहता तो Copyright Claim यहाँ पे दिखता, लेकिन नन दिख रहा है। इसका मतलब आपके उस वीडियो से जो क्लेम था वो क्या हो चुका है, हट चुका है और आपकी वीडियो एकदम फ्रेश है, ठीक है, कोई क्लेम नहीं है। तो दोस्तों ये था प्रोसेस। यदि आपको अपने किसी भी कंटेंट से, किसी भी कंटेंट को अपलोड करने में यदि कोई क्लेम मिलता है तो आप इस का यूज़ करके, ये तीन ऑप्शन यूज़ करके आप उसे रिमूव कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो कैसा रहा हमें कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताइएगा। और हाँ, अभी तक यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और पहली बार हमारे चैनल के माध्यम से वीडियोस को देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर से ज़रूर दोस्तों सब्सक्राइब कर दें, वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें।
और अपना सपोर्ट, अपना प्यार, अपना आशीर्वाद हमारे इस Computer Classes चैनल को देते रहें। चैनल को Subscribe जरूर करें दोस्तों। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thank you very much दोस्तों।